नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर आज की सुर्खियों पर। पीएम मोदी का विपक्ष पर वार, कहा कुछ दलों को केवल अपना वोट बैंक ही नजर आता है। पूर्व मंत्री यशपाल आर्य और उनके बेटे संजीव आर्य पर जानलेवा हमला, थाने में धरने पर बैठे पिता और पुत्र। शारदा सागर डैम में पानी से जलभराव की चपेट में आए 200 से अधिक परिवार, सैकड़ों एकड़ भूमि पर लगी गन्ने की फसल भी हुई बर्बाद। नैनीताल में रेड क्रॉस सोसाइटी के चुनाव की प्रक्रिया जारी, 10 सदस्यों के चुनाव के बाद घोषित होगी कार्यकारिणी। जसपुर में कोरोना वेरिएंट को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग हुआ अलर्ट, एक बार फिर शुरू हुआ जांचों का दौर। उत्तरकाशी में पृथक जनपद की मांग हुई 33वें दिन भी स्थगित, आंदोलनकारियों ने कहा कोविड 19 के तहत लिया गया फैसला। उत्तराखंड में भू उपयोग परिवर्तन की दरों का निर्धारण, सात श्रेणियों में दरें सर्किल रेट पे 10 से 15% के बीच तय। पीएम मोदी के दौरे का कांग्रेस समेत कई संगठनों ने किया विरोध, काले झंडे दिखाने की कोशिश पर हुए गिरफ्तार। हिमाचल की तर्ज पर सख्त भू कानून की तैयारी, विपक्ष को मुद्दाहीन करने की रणनीति। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गणेश गोदियाल बोले, देवस्थानम प्रबंधन बोर्ड भंग करना तीर्थ पुरोहितों की जीत। महोबा से दिल दहलाने वाली वारदात आई सामने, घर के अंदर तीनों बच्चों की हत्या कर फंदे पर लटका मिला मां का शव। मथुरा में कंगना रनावत ने किया बांके बिहारी का दर्शन, बोली मेरा किसी पार्टी से कोई संबंध नहीं। गोरखपुर में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रवाना किया अखंड ज्योति रथ, जनता दरबार में सुनी फरियादियों की बात। फिल्म थ्री इडियट्स की तर्ज पर U.P में चलती बस में वीडियो कॉलिंग से कराया गया महिला का प्रसव, जच्चा बच्चा दोनों सुरक्षित। केंद्र सरकार की मंजूरी के बाद अब अमेठी में होगा ए के दो सौ तीन राइफल का उत्पादन, होगा 5 लाख राइफल का निर्माण। श्री काशी विश्वनाथ धाम कॉरिडोर के लोकार्पण के दिन गंगा किनारे जलेंगे 5 लाख दिए। लेजर शो, आतिशबाजी के साथ रोशनी से चमकेगा समस्त मंदिर। बीएसपी नेता ने उन्नाव में सरकार पर बोला हमला, कहा बीजेपी और सपा एक ही सिक्के के हैं दो पहलू। विधानसभा का टिकट दिलाने के नाम पर लखनऊ में 30 लाख हड़पे, पुलिस आयुक्त ने दिए जांच के निर्देश। पीलीभीत में छात्रा से दुष्कर्म मामले में जांच को पहुंची शासन की टीम, महाविद्यालय की छात्राओं से अकेले में कर रही है बात। और कानपुर में बसपा कार्यकर्ता सम्मेलन में बोले सतीश चंद्र मिश्र, चुनाव के बाद फिर कृषि कानून लाएगी सरकार। सुर्खियों में आज के लिए बस इतना ही। उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की सभी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh।